ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको पांच भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दूंगा। सिर्फ पांच राशियों के बारे में जानकारी दूंगा और साथ ही दो ऐसे उपाय बताऊंगा जिनके करने से आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाएंगी। पांच राशियों का योग बहुत ही अच्छा है। पांच राशि वालों की सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी, लेकिन ज़्यादातर योग हैं पुत्र प्राप्ति के, धन प्राप्ति के, सरकारी नौकरी के। घर में सुख और समृद्धि का वास रहेगा। हर प्रकार की मनोकामना के साथ साथ आपके मान सम्मान में भी वृद्धि होगी। कोई ऐसा कार्य सिद्ध होगा जिसकी वजह से मान सम्मान बढ़ेगा। दोस्तों, चतुर्थ ग्रही योग बन रहा है। सूर्य चंद्र बुध, सूर्य चंद्र बुध गुरु शुक्र मंगल, इनकी आपस में युति दृष्टि जो कई राशियों के लिए बेहद ही भाग्यशाली हैं। जब भी किसी व्यक्ति के ऊपर मंगल, सूर्य, गुरु इनकी शुभ दृष्टियां हों तो हर प्रकार के कार्यों में सफलता मिलती है। पुत्र प्राप्ति, धन प्राप्ति, नौकरी में प्रमोशन मिलता है, सरकारी नौकरी के योग बन जाते हैं, व्यापार बहुत ही अच्छा चलता है। तो ऐसे ही ये पांच राशियां हैं जिनका योग बहुत ही अच्छा है। सबसे पहली जो राशि है जिसका योग बहुत ही अच्छा है, ये राशि बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली है, वह राशि है mesh Rashi. लेकिन स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा क्योंकि लग्न भाव में आपके स्वास्थ्य में राहु का गोचर है जो शुभ नहीं है। बाकी सूर्य चंद्र बुध का योग जो आपको बेहद ही भाग्यशाली बना रहा है। दूसरी जो राशि है वह है Mithun Rashi. दोस्तों, ये राशि बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली है और इन राशि वालों की प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। तीसरी जो राशि है वह है सिंह राशि। सिंह राशि का योग बहुत ही अच्छा है और सिंह राशि वालों की हर मनोकामना पूरी होगी। माता की कृपा से आ रही सारी अड़चनें, सारी व्याधाएं दूर होंगी। पुत्र धन प्राप्ति के योग बने हुए हैं, सफलता आपको मिलेगी। जो भी आपके मन में कामना है, कार्य सिद्ध नहीं हो पा रहे हैं, शीघ्र ही आपके कार्य सिद्ध होने शुरू हो जाएंगे। अगली जो राशि है वह है मकर राशि और मीन राशि। ये पांच राशियां हैं जो बेहद ही भाग्यशाली रहने वाले। सबसे पहला उपाय, प्रतिदिन शिवलिंग पर धतूरा चढ़ाना प्रारंभ कर दीजिए पांच चावल दाने के साथ में। प्रतिदिन शिवलिंग पर धतूरा चढ़ाना प्रारंभ कर दीजिए पांच चावल के दाने के साथ में। दूसरा, इत्र, भगवान को इत्र अर्पण करें। शनिदेव के सामने दीपक जलाना प्रारंभ कर दीजिए। पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला के परिक्रमा जरूर करें।
भगवान शिव का गाय के दूध और गन्ने के दूध, गन्ने के रस से, गाय के दूध और गन्ने के रस से अभिषेक करना प्रारंभ कर दीजिए और चौमुखी दीपक भगवान के सामने जरूर जलाएं। माता पार्वती और भगवान शिव प्रसन्न होकर के आपकी मनोकामना पूरी करेंगे। यह उपाय आपको जरूर करने हैं। सुहागन महिलाओं को माता पार्वती को श्रृंगार अर्पण करना है और फिर प्रसाद के रूप में सिंदूर लेकर के जरूर आएं, उससे मांग भरें, आपकी मनोकामना पूरी होगी। वीडियो शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब।